दोस्तों फाइनली टाटा ने अपना Tata Punch EV को रिवील किया है। इसके अंदर पहली बार एक नया आर्किटेक्चर एक्ट EV को इस्तेमाल में लिया गया है, जो कि स्पेशली इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए ही डेवलप किया गया है। इस आर्किटेक्चर के अंदर फोर लेयर्स रखे गए हैं। पहले लेयर पे ड्राइव ट्रेन को रखा गया है, जहां पे बैटरी और मोटर अटैच किए जाते हैं। और इसके अलावा इस ड्राइव ट्रेन को रेयर व्हील ड्राइव में, फॉरवर्ड व्हील ड्राइव में, ऑल व्हील ड्राइव में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी टाटा इस आर्किटेक्चर को फ्यूचर प्रूफ बनाया है और आने वाले Tata ev की तरफ से इलेक्ट्रिक व्हीकल भी इसी आर्किटेक्चर पे देखने को मिल सकते हैं। और दूसरे लेयर पे चेसी को रखा गया है, स्पेशली इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए ही डेवलप किया गया चेसी है। इसके अंदर कोई भी ट्रांसमिशन टनल की जरूरत नहीं होती है, इसी वजह से काफी बड़ा कैबिन स्पेस और स्टोरेज स्पेस देखने को मिलता है इस आर्किटेक्चर के वजह से। और इसके अलावा इस चेसी के बिल्ड क्वालिटी में भी इंप्रूवमेंट किया गया है, जिसकी वजह से ग्लोबल एनकैप और भारत एनकैप पे काफी अच्छे रेटिंग्स लेके आई है टाटा पंच। और थर्ड लेयर पे इलेक्ट्रिकल आर्किटेक्चर को रखा गया है, जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल के कंपोनेंट और वायरिंग होती है। इस आर्किटेक्चर में अडास लेवल टू कंपेटेबिलिटी और अडास लेवल टू प्लस की कैपेबिलिटी मिल जाती है। और फोर्थ लेयर पे क्लाउड आर्किटेक्चर को रखा गया है, जिसकी वजह से इस आर्किटेक्चर वाली इलेक्ट्रिक कारों में इन कार ऐप सूट मिलने वाला है और एडवांस ओवर द एयर और सॉफ्टवेयर अपडेट भी करने का मौका इस आर्किटेक्चर से दिया जा रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल में। इस आर्किटेक्चर के अलावा टाटा पंच के अंदर काफी नए फीचर्स भी दिए जा रहे हैं, जैसे कि टाटा पंच के अंदर 11 किलोवाट का एसी ऑनबोर्ड चार्जर दिया जा रहा है और 150 किलोवाट आवर तक डीसी फास्ट चार्जिंग भी प्रोवाइड की जा रही है, जिससे 10 मिनट अगर चार्ज करेंगे तो 100 किलोमीटर का रेंज मिल जाएगा। इसके अलावा टाटा पंच को सनरूफ और विदाउट सनरूफ चूज करने का ऑप्शन मिल रहा है और स्टैंडर्ड रेंज और लॉन्ग रेंज का भी ऑप्शन चूज करने का मौका दिया जा रहा है Tata ev की तरफ से। इसकी प्री बुकिंग भी ओपन कर चुके हैं, 21,000 टोकन अमाउंट देकर प्री बुक कर सकते हैं और एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस मंथ लास्ट तक इसकी लॉन्च होने वाली है और डिलीवरी भी शुरू हो सकती है। दोस्तों चाइना में मौजूद टेस्ला कारों में असिस्ट ड्राइविंग फंक्शन और डोर लॉकिंग सिस्टम में इश्यू होने के कारण 1.6 मिलियन इलेक्ट्रिक कारों को रिकॉल किया गया है, जिसके अंदर ज्यादातर टेस्ला के इंपोर्टेंट मॉडल, मॉडल एस और मॉडल एक्स और मॉडल थ्री और डोमेस्टिक मॉडल थ्री और मॉडल वाई इलेक्ट्रिक कार मौजूद है। और इस प्रॉब्लम को ओवर द एयर अपडेट या सॉफ्टवेयर अपडेट से सॉल्व करने वाले हैं टेस्ला की तरफ से। दोस्तों होंडा को लेकर कुछ रिपोर्ट्स निकल कर आ रहे हैं। होंडा अपने electric vehicle project Asian compact electric पे काम कर रहा है। इस प्रोजेक्ट के चलते इंडिया के अंदर ही मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की बात कही जा रही है और इस प्लांट पे मैन्युफैक्चर हुए इलेक्ट्रिक व्हीकल को 50 से 70 परसेंट तक एक्सपोर्ट करने वाला है होंडा। और ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि होंडा की तरफ से सबसे पहली electric car Honda Elevate EV होने वाली है, जिसका कोड नेम DG9D बताया जा रहा है। और इन इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग के लिए होंडा अपना पुराना तपुकुरा प्लांट को रीटूलिंग करने वाला है। उसके बाद 2024 यानी इस साल से ही होंडा अपने Electric Vehicles की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकता है। और बताया जा रहा है कि होंडा की पहली Electric Car जो है वो 2024 या 2025 के अंदर आ सकती है। दोस्तों फोर्ड ग्लोबल ने अपने Electric Vehicles के लिए नया प्लेटफॉर्म का पेटेंट फाइल किया है यूएस के अंदर। इस पेटेंट में देखा जा सकता है कि फ्रंट और रियर व्हील के सब फ्रेम होने वाले हैं और बीच में बैटरी सेट होने वाली है। और इस तरह का पेटेंट जनरल मोटर ने भी कराया था। फ्रंट और रियर व्हील के अंदर ड्राइव ट्रेन और बीच में बैटरी हाउसिंग रखी गई थी। इसका एक फायदा यह है कि एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर मल्टीपल Electric Vehicles को लॉन्च कर सकती है कंपनी, जिसके अंदर फ्रंट व्हील ड्राइव रख सकते हैं और रियर व्हील ड्राइव रख सकते हैं या ऑल व्हील ड्राइव भी रख के अपने Electric Car को लॉन्च कर सकते हैं। जैसे कि हमने शुरुआत में देखा था टाटा पंच का आर्किटेक्चर भी इसी तरह का है। तो टाटा की तरफ से भी आने वाले कुछ Electric Vehicles इसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हर कंपनी अपने Electric Vehicles को फ्यूचर प्रूफ बना रही है। तो दोस्तों ये थे आज के EV Updates. उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए और इसी तरह से EV को लेकर अपडेटेड रहना चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं और फ्रेश EV अपडेट के साथ। Until then bye bye and see you soon.